क्रिकेट हो या फुटबॉल, हॉकी हो या डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ आपको मिलेगी हर खेल की जानकारी, क्योंकि यह है स्पोर्ट की बात और आप देख रहे हैं sport club official India.
Good evening everyone कैसे आप सभी? मैं हूँ आप सभी का दोस्त सूरज और लेकर आया हूँ आप सभी के लिए sports ki baat का एक बेहतरीन एपिसोड जहाँ मिलते हैं आपको खेल से जुड़ी ताज़ा तरीन खबरें। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए और स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। अगर पहली बार आप इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की खबरें। तो सबसे पहली खबर हम बताना चाहेंगे आईपीएल ऑक्शन को लेकर ये बड़ी खबर आई है कि चेतेश्वर पुजारा और हनुमा विहारी इन्होंने अपना नाम वापस लिया था। मैं आपको बता दूँ 2022 का जब आईपीएल ऑक्शन हुआ था उस वक्त उन्होंने मतलब वो अनसोल्ड रहे थे, तो इस वक्त उन्होंने नाम आईपीएल में वापस मतलब आईपीएल ऑक्शन से नाम वापस ले लिया है, यानी अब वो आईपीएल ऑक्शन में आपको नहीं दिखेंगे। तो अगर हम अगली खबर के बारे में अगर बात करें तो बड़ी ही दुखद खबर मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि मतलब जो श्रीलंकन फैंस है खास करके उनके लिए चमिका करुणारत्ने जो श्रीलंका के खिलाड़ी है, उनके चार दांत जो है वो टूट चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल। वो हुआ यूँ कि कार्लोस ब्रैथवेट की कार्लोस ब्रैथवेट की गेंद पर एक ज़बरदस्त कैच पकड़ने के लिए चले गए थे चमिका करुणारत्ने और उन्होंने कैच वह पकड़ा भी, लेकिन गेंद जो है वो पहले उनके मुंह पर लगा बड़ी ज़ोर से, लेकिन फिर भी उन्होंने कैच पकड़ा। काफ़ी हवा में उड़ते हुए वो कैच उन्होंने पकड़ा था और वो जो मैच है वो कैंडी फॉल्कन्स और गॉल ग्लैडिएटर्स के बीच खेला जा रहा था। लंका प्रीमियर लीग का वो मैच था और लंका प्रीमियर लीग की भी आ, सारी खबरें मैं आपको लगातार बताता रहूँगा। तो उस वक्त जो है वो फर्नांडो ने काफ़ी ज़बरदस्त शॉट खेला था और हवा में उड़ते हुए चमिका करुणारत्ने गए, गेंद उनके मुंह पर लगी और उनके जो है वो चार दांत जो है वो टूट चुके हैं। वो तब सामने आया जब उन्होंने कैच पकड़ा। उस वक्त वहाँ पे देखा गया कि उनके जो चार के चारों जो दांत है ऊपर के वो टूट चुके हैं और उनके जो जबड़े का है वो अब सर्जरी करवाना पड़ेगा और उनका करियर जो है वो ख़तरे में अभी पड़ सकता है। क्योंकि मैं आपको बता दूं तीन जनवरी से भारत और श्रीलंका के बीच जो है वो तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी मैच का आगाज़ हो रहा है। तो वहाँ पे उनका जो भूमिका है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है, but unfortunately I I don't think कि वो अब अवेलेबल रहेंगे। अगर अवेलेबल हो तो वो बहुत अच्छी बात है, बट ये बिल्कुल भी अच्छी खबर नहीं है और रोहित शर्मा और दीपक चाहर और कुलदीप सेन ये भी यहाँ पर बाहर हो चुके हैं रोल्ड आउट हो चुके हैं। भारत और बांग्लादेश की जो सीरीज़ है उसमें और थर्ड ओडीआई ये नहीं खेलेंगे और उसके अलावा मैं आपको बता दूँ जो है टेस्ट मैच भी रोहित शर्मा नहीं खेलेंगे क्योंकि अभी वो मुंबई वापस आ चुके हैं। बट अभी भी ये कंफर्मेशन नहीं है कि वो टेस्ट मैच के लिए अवेलेबल होंगे या नहीं कि अभी, क्योंकि अभी जिस तरह से उनको उंगली में चोट आई है, वो अभी डॉक्टर से कुछ सलाह मशवरा करेंगे, उसके बाद ही वो बांग्लादेश लौटेंगे और तय करेंगे कि टेस्ट मैच खेलना है या नहीं और उनकी जगह पर अभिमन्यु ईश्वरन को जगह मिल सकती है। और उसके अलावा अगली खबर की अगर हम बात करें तो कल आईसीसी ने अपनी रैंकिंग जारी की टी ट्वेंटी की, जिसमें भारत के जो स्काई यानी सूर्य कुमार यादव जो है वो नंबर वन पर आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, और मोहम्मद रिजवान जो है वो नंबर दो पर है और डेवॉन कॉनवे तीन और बाबर आजम नंबर चार और एडम मार्करम जो है वो नंबर पाँच पर है। तो ये थे टॉप फाइव और विराट कोहली को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। वो ग्यारहवें नंबर से सीधे तेरहवें नंबर पर जा पहुँचे हैं। तो एक वक्त ऐसा था विराट कोहली जो है वो बादशाह थे टी ट्वेंटी की, क्योंकि टेस्ट हो चाहे वनडे हो चाहे टी ट्वेंटी हो, बहुत अच्छे फॉर्म में नज़र आते थे। बट अनफॉर्चुनेटली विराट सर का फॉर्म अभी वो नहीं रहा टी ट्वेंटी में। हालाँकि एशिया कप और वर्ल्ड कप में उन्होंने दमदार प्रदर्शन किया था, बट इस ओडीआई में एक दफ़ा फिर वो थोड़े से फेल नज़र आए। बट आशा करते कि जो टेस्ट है उनमें विराट एक दमदार प्रदर्शन करेंगे। और मैं आपको बता दूँ, बीसीसीआई ने शेड्यूल जारी कर दिया है भारत के लिए। भारत जो खेलेगा तीन से तीन जनवरी से खेलेगा श्रीलंका के साथ, उसके अलावा 18 जनवरी से खेलेगा न्यूजीलैंड के साथ, उसके अलावा 9 फरवरी से खेलेगा ऑस्ट्रेलिया के साथ। तो ये कुछ जो दौरे हैं वो जारी किए हैं बीसीसीआई ने। और 9 फरवरी को जो मैच है वो नागपुर में होने वाला है, जो पहला टेस्ट। और ये आखिरी बार होगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार टेस्ट मैच की श्रृंखला खेली जाएगी। इसके बाद जो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी होगी उनमें पाँच टेस्ट मैच होंगे टोटल। तो ये कुछ आज की खबरें थी। और मैं आपको बता दूँ, बांग्लादेश ए और इंडिया ए के बीच जो टेस्ट सीरीज़ चल रही है उनका सेकेंड टेस्ट आज चल रहा था और भारत ने काफ़ी बड़ी पारी खेली, पाँच सौ बावन रन यहाँ पर बनाए हैं। भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी की, बांग्लादेश की टीम ने दो सौ बावन रन बनाए और जवाब में भारत ने पाँच सौ बावन बनाए। अभी बांग्लादेश की जो टीम है वो सेकेंड इनिंग्स में उनचास रन बनाए उन्होंने दो विकेट के नुकसान पर। अगर मैं भारत की ओर से टॉप स्कोरर की अगर बात करूँ तो वो है अभिमन्यु ईश्वरन, जिन्होंने 157 रन बनाए, बहुत अच्छी पारी खेली और लगातार अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं अभिमन्यु ईश्वरन। और मैं आपको बता दूँ मुकेश कुमार जिन्होंने पहले पारी में छः विकेट लिए थे और तेईस रन भी उन्होंने बनाए हैं। उसके अलावा नवदीप सैनी उन्होंने अड़सठ गेंदों में पचास और शिखर भारत ने जो है सेवेंटी सेवन रन बनाए हैं। सौरभ कुमार जिन्होंने उनतालीस गेंदों में फिफ्टी फाइव रन बनाए हैं, बहुत ही अच्छी पारी उन्होंने खेली है। और सौरभ कुमार के बारे में अगर मैं बता दूँ तो वो एकदम रविंद्र जडेजा जैसे नज़र आता है। फील्डिंग भी बहुत बढ़िया करते हैं और बल्लेबाजी भी वो बहुत बढ़िया करते हैं। हालाँकि वो बॉलिंग ऑलराउंडर है, लेकिन बहुत अच्छा प्रदर्शन वो करते हैं। और जयंत यादव को हम नहीं भूल सकते, जिन्होंने 83 रन्स उसमें बनाए हैं। और बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच जो एडिलेड टेस्ट खेला जा रहा है पिंक बॉल टेस्ट, उसमें अब तक पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम ने नवासी ओवर में 330 रन बनाए, जिसमें मैथ्यू हेड और मानस लबुशन इन्होंने एक शानदार शतक लगाया और मानस लबुशन का ये लगातार तीसरा शतक है। तो काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा है। और लंका प्रीमियर लीग की अगर हम बात करें तो गॉल ग्लैडिएटर्स और जी क्षमा चाहूँगा, कोलंबो स्टार्स और दम्बोला औरा के बीच जो मैच था और काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच था और वो मैच देखा मैंने, नौ रन से जो मैच है वो गंवा दिया है। यहाँ पर दम्बोला औरा ने कोलंबो स्टार्स के बीच पहले बल्लेबाजी की। कोलंबो स्टार्स की टीम ने 165 रन बनाए, जवाब में 156 रन बनाए दम्बोला औरा की टीम ने। और लंका प्रीमियर लीग भी लगातार आप फॉलो करते रहे और latest update Lanka premier league के भी आपको मिलते रहेंगे। और उसके अलावा मैं आपको बता दूँ, इंग्लैंड और पाकिस्तान का जो है वो मैच कल से शुरू हो रहा है सेकेंड टेस्ट मुल्तान में। अगर आप इस टेस्ट का आँखों देखा हाल सुनना चाहते हैं तो BBC five live sports extra इस चैनल पर सुन सकते हैं। उसके अलावा इस्लामाबाद स्टेशन और क्वेटा और पेशावर पर आप इस मैच का आँखों देखा हाल भी सुन सकते हैं। तो ये कुछ जानकारी थी। और बिग बैश लीग भी आ रहा है, तो बिग बैश लीग के एक्सक्लूसिव अपडेट आपको sports club official India पर मिलेंगे, तो कहीं मत जाइए और सबसे पहले बिग बैश लीग के अपडेट पाइए sports club official India पर, जो मंगलवार तेरह दिसंबर से शुरू हो रही है। और मैं आपको बता दूँ, बिग बैश लीग अगर आपको सुनना है तो इलेवन सिक्सटीन सेन और BBC five live sports extra इस चैनल पर आप सुन सकते हैं। दोनों में जो है वो अंग्रेज़ी कमेंट्री का प्रसारण किया जाएगा और एक बेहतरीन कमेंट्री का एक नमूना वहाँ पे पेश किया जाता है, तो आप ज़रूर आनंद लेंगे। और अगर आपको बिग बैश लीग देखना है तो आप सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर इस बिग बैश लीग का आनंद उठा सकते हैं। तो सोनी स्पोर्ट्स पिक्चर्स के पास इसके राइट्स है और कल जो है वो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का पहला टी ट्वेंटी मैच जो है वो खेला जाने वाला है। मुंबई में डीवाई अकेडमी पाटिल स्टेडियम में। तो आशा करते हैं भारतीय टीम मैच जीतेगी। देविका वैद्य और अंजलि सरवने की जो है वो टीम में वापसी हुई है। तो यहाँ पर इनको कब आखिर मौका मिलता है देखना है। और कल का जो मैच है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होगा। और मैं तो खैर स्मृति मंधाना और शेफाली की बैटिंग देखना चाहूँगा। शेफाली जो है वो लगातार थोड़ी सी आउट ऑफ़ फॉर्म चल रही है, बट होप्स हो कि वो जल्दी से वापस भी है। और मेरी फेवरेट जो है वो जेमी, वो तो ऑलवेज हमेशा अच्छा परफॉर्म करती है। तो इस टी ट्वेंटी में भी मैं उसे अच्छा ही खेलता हुआ देखना चाहूँगा। ऑब्वियसली यार एज the Jamie fan मैं तो यही चाहूँगा कि वो शतक लगाए और ऑस्ट्रेलिया की टीम को धूल चटाए। तो ये कुछ खबरें थी और एक बड़ी खबर रॉयल रंबल 2023 को लेकर आई है कि कोडी रोड्स जो है वो रिटर्न आ सकते हैं। मैं आपको बता दूँ, कोडी रोड्स ने जो है वो इन, कुछ टाइम पहले इंजर्ड हुए थे। हेल इन सेल का जो पेपर व्यू था उसके पहले वो इंजर्ड हुए थे, लेकिन फिर भी उन्होंने अगेंस्ट द सेथ रॉलिंस जो मैच लड़ा था वो लाजवाब था। हालाँकि वो अपने पिता का सपना जो है वो अब तक पूरा नहीं कर पाए हैं। उनके पिता का सपना था कि डब्ल्यू डब्ल्यू चैम्पियनशिप जीतना, बट वो सपना कोडी रोड्स पूरा करना चाहते हैं। जो है, और मैं आपको बता दूँ कोडी रोड्स की जो पिता है वो डस्टी रोड्स है। तो देखते हैं क्या Cody Rhodes W W champion बन पाते हैं। पर फिलहाल अगर बात करूँ यूनिवर्सल अनडिस्प्यूटेड चैम्पियनशिप की, तो वो है the head of the table Roman Reigns के पास, जो बिग डॉग के नाम से भी जाने जाते हैं। तो देखते हैं कोडी रोड्स अगर रॉयल रंबल में रिटर्न आते हैं और वो थर्टी मेंस रॉयल रंबल जीतते हैं तो उनका मैच डेफिनेटली रेसलमेनिया में रोमन रेंस के अगेंस्ट होगा ही होगा, क्योंकि जो भी व्यक्ति थर्टी मेंस रॉयल रंबल जीतता है उसका मैच रेसलमेनिया के मेन इवेंट में होता ही है और वो भी मेन चैम्पियनशिप के लिए मैच होता है। मुझे रेसलमेनिया थर्टी एट का थर्टी सेवन का एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग मैच याद आता है, जब साशा बैंक्स रिटर्न आई थी। उस वक्त हमारी चैम्पियन थी प्रियंका बेलर, उनके बीच वो मैच हुआ था। और प्रियंका बेलर आपको पता है कि काफ़ी यंग है इस वक्त अगर मैं आपको बता दूँ, क्राउन ज्वेल में उन्होंने लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच लड़ा था अगेंस्ट द बेली और वो मैच भी काफ़ी ज़बरदस्त हुआ था। उस मैच में जो है वो प्रियंका बेलर के बाल जो है वो काफ़ी ज़ोर से खींचे गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी वो match last women standing match था और वो जीत लिया प्रियंका बेलर ने। बट उसको जो है वो अपने बालों पर गर्व है और वही उसकी कमज़ोरी भी साबित होती है, पर वो उसको जो है वो ऐसा होने नहीं देती because काफ़ी यंग टैलेंट है प्रियंका बेलर की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी ब्रेव खिलाड़ी है। तो ये थे कुछ खबरें। आशा करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्रॉपरली बना नहीं पाया हूँ बट कोशिश की है अच्छी बनाने की। बस आप सभी के लिए। और कल एक दफ़ा फिर मैं आप सभी के लिए हाजिर रहूँगा। तब तक के लिए शुक्रिया एंड गुड नाइट।